हेलो जी, गुड मॉनिंग, और कैसे हो आप सब, आप सभी का मेरे व्लॉग में स्वागत है, मैंने आप सब को बहुत बहुत जादा मिस किया, और I know मुझे मालूम है आप सबने भी मुझसे बहुत कोशे मिल पूछे हैं कि दीदी आप कहा हूँ, आपका व्लॉग क्यों नहीं किया है मैंने, क्योंकि मेरे घर में सब वो की ही तब्यत खराब हो रखी थी, इसलिए मैंने कोई व्लॉग शूट ने किया, और ये वाला जो व्लॉग है, ये होली के बाद का मलब नच देका है, मैंने आपको मालूम बताया था ना कि आपना की तब्य ठीक नहीं, उसको फी पिटर लेकर जाना पड़ा, तो ये ही चल रहा है घर के अंदर, इस वज़े से मेरे व्लॉग नहीं आ रहेते हैं, मैं सारा जो फोकस मैं अपने घर में अपने बच्चों के और अपने हजबन के उपर ही दे रही हूँ, क्योंकि जब घर में किसी की तब्यत खराब होते है, खास खर के बच्चे, इनकी ज़्यादा तब्यत खराब होते हैं, तो कुछ भी मन नहीं करता है, किसी भी चीज का मन नहीं करता है, मैं और मेरे हजबन दो दिन से पूरी-पूरी रात हो गई, निकल गई, मतलब हम सोए, नीन, तो एकदम ऐसे कहलो की उड़ी गई थी, कि ज जो मुझे नहीं मालूम यह वाला व्लॉग कौन से दिन का है, यहां कि तक कि डे भी नहीं पता मुझे कौन सा दे है, वैसे यह है कि कल आरना को लेए थे अमेर्जिंसी में, क्योंकि उसकी जो फीवर रहना उतर ही नहीं रहा था, एक सुचार से बलकुल ही नहीं हील रहा थ पट्टी भी रख ली पाने के तब भी नहीं हो रहा था, और यह मुझे कहा रही थी, जब मैंने सको सुलाने के लिए गई थी, जैसे मैं सुला जेती दोनों बच्चों के एक साथ, तो यह सोगी, आते खंट बात आके रो रही थी, तो कहा रही थी कि ममी मुझे गंदे-गं मेरा घूम रहा है, तो फिर हमें लगा इसको चक्कर आ रहे होंगे, तब इसका फीवर चैक किया, तो एक सो चार फीवर, हालत नहीं जदा खराब हो गई थी, तब मैंने फिर पट्टी रखी पानी की, तो नहीं उतर रहा था, दवाई भी दी उतर ही, नहीं रहा था, इसका पापा और मामो के साथ गई थी, अपने, गई थी वहाँ पर जाकर, फिर बस आ गई, तो थैंक गोड, अब दोनों बच्चों की तबित ठीक है, बहुत जादा दिमाग खराब होता है न, जब बच्चों की तबित खराब हो जाती है, तो अभी ये सुबा का ही है, टाइम थ तो अभी मैं नाच्ता बना कर आ गई हूँ, नाच्ते में था, ढूकला बनाया था मैंने, उसके बाद देखा कि गोलू का भी फीवर नहीं उतर रहा था, एक ठीक होता है, तो दूसरा पढ़ जाता है, यही चल रहा था मेरे घर के अंदर, तो मैं उसको लेकर गई थी, हॉ इनको ना कहते हैं, भूग नहीं लगती है, बना कुछ खाने पीने का मन नहीं करता है, आसी आरने के साथ था, यही तेम गोलू के साथ भी हो रहा था, युवान के साथ, तो इसको मैं यह कुछ दूद वेगर कुछ नहीं पी रहा था, और इसको देखके भी दिमाग इतना जादा खराब रहा था, देख उसकी आँखे इतनी चड़ी-चड़ी सी है, और पता इसका वेट भी कम हो गया, दोनों अच्चों का वेट कम हो गया, यहां तक कि उसके साथ मेरा भी वेट भी कम हो गया था, क्या ही बोलू मैं, यह था, उसी दिन का था, हम कपड़े रख र लग रहा था, यह उसके बाद जो है ना, बस इसके पापा को, शाम को, दो पैर के टाइम लिए, इनको भी खांसी खांसा होई रहा था, तो इनको भी फीवर सा आने लगा, तो मैंने बोला, एक बार चेक कर लो, युवान का तो फीवर थोड़ा बहुत ठीक था, तो फिर इ काफी अच्छा है ये, क्योंकि बच्चे का होता है, बगल में हम लगाते हैं, बच्चे को तो लगवाते नहीं है, तो इस तरीके से सोते हुए भी चैक कर सकते हैं, तो देखो, यह हस्बंड का फीवर है, बहुत दिमाखरा हुआ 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 है, कालो के उतार दिये, बहु में बच्चे के तो दो आले ती हुए हुए तो यहाम का दूखने लगते हैं, इस पजिसे मुझे हुए, आरा जारा आ खाना था तरभी आले हुए, रहा हुए तो यहाम का टाइम हो गया है, बस थोड़ा सा लेटी थी मैं, बहुत करते हूँ, तो नहाने जाना है, मुझे अब दोनों बच्चे भी खेल रहे हैं, क्या कहते हैं, कल उसको, कल आरना को अमर्जिंसी में लेकर जाना पड़ा, उसका फीवर नहीं उतर रहा है, एक सो चार फीवर, एक सो चार एक सो तीन, ऐसे हो रहा था, क्या कि वाइरल चल रहा है, जब हम घर गए थी, मैं बताया है, मैं घर गए थी, तो वहाँ पर उसने एक स्क्रीम खा ली, बनाना खा लिया, उसके बाद उसको खासी जुखाम हुआ, चोटी होली, चोटी होली से पहले उसको न, सौंबार की शाब को हुआ था, सौंबार की रात को, ऐसे कोई जब रहाने गए तो गरम लग थी, जब मैं इसको फीवर चेक किया, तो 101 फीवर, फिर वही बनाता है न, कि गोलू के दवाई मैंने पिला दी थी, तो उसको फीवर उतार गया, फिर सुबा देखा तो सुबा भी था, करते-करते, फिर होली वाले दिन भी इसको फीवर था, 101, 102, 103, 104 भी पहुँचा था उसका, तो उसक फिर से लेकर रहे, छोले बटर खायी रही थी, मैं, वह देखा इंकर से उसकी आखे फिर से चढ़ देखा कि फिर से एक दो फीवर उसको, अच्छा मैं आरी, मटा, पहुचा मैं दोलों खेल रहे हैं वो उट गया न, सदीर, ऐसे करते रहे हैं, अगले देन त्योहार होते ह फिर घर चले जाते हैं, फिर डॉक्टर भी नी मिल रहे हैं, तीन दी, चौथे दिन जाकर मुझे डॉक्टर मिला, जिससे आरना के दवाई लेकर आते हैं, उसने चैक वेक किया, और उसके बाद, उसने बुखार उतर रहा था, और फिर छे घंटे आसार यसे खातम होता है, फिर चड़ जाता था, यह हो रहा था, फिर हमने डॉक्टर को बता है कि यह वाली दवाई पिला रहे हैं, ऐसे ऐसे करके, तो उसने डॉक्टर ने चेंज करके दी, हमने वो पिलाई, उससे तो फिर उत्तरने का नाम ही नहीं ले रहा, वहला हमें लगा कि कम हो जाया, कम हो यह जहती हो और अवरह उन्ही बढ़ रहा था उसे, जो दबाई कि न को असर नहीं कर रहे थे, पीवर उसानल आपको जो दुछा का अड़ी पकर बौट भाई को अराम नहीं है तो यह द semester, पूर दो नॉन भाई होगा है, मंटी यह प sìर को ने वह हो दो आए करा जारा ठकानिंद bakसर साम तर्म से रहां 00.15 को थिसा mata मुखहां करा वाइन तर्ण तहों नहीं दो कbour सारा है थार नीजानल इंतरी तो शुच दू कर दो दो भूसकव दो अगर नहीं यहिं व्हासनग है तो गयां था और उसको भी फीवर आ रहा था उसको भी फीवर आ गया तो रहा है पर वहां पर बताया कि यह वाली देवाई पिला रहा रहा है तो उन्होंने बोला कि अगर मैं भी आप मुझसे तो आप ऐसे करना कि जो बर्फ होती ने बर्फ से ही इसके पगल पे माथी पर रखो ठंडी बर्कूल चील्ड वाली पट्टी रखो जैसे बर्फ निकाल के फटा-फट से इसमें डिप करके पट्टी को फिर रखो तो अगर उतर जाता तो ठीक है नहीं उतरता है तो फिर एड फिर बर्फ जोने मैंने वहनिको फोन किया कि क्या है तो फिर उनने मुझे बताया तो पता पतील मैंने फिर इन देखें मैंने फ्रिजर में पानी रख दिया था ठंड तो हो जुए गया था ठंड रखा उसकी आई थी तब 24े बर दो एक सुर पीवर ऑद एसे में रख था त पट्टी रखी जब लगा ना कि हा एक सो चार से 104.4 था जब बूआसे लगा कि 104 से 2 हुआ तो फोड़ सा लगा कि हां धीर धीर उतर रहे हैं फिर ऐसे गड़ते रहे तो जाके इसको भी धाई बज गया पट्टी रख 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 जाक रखें दाए बजगे तब जाके इसको 102 फीबर आया और उसको पता है कि चक्कर भी आ रहे थे एक दम से जब 104 फीबर आता है तो आप सो सकते हो क्या हाला तो हो जाती है बड़ों की इतनी ऐसे चोटों वो तो और भी छोटी हो क्या हाला कहारी मुझे चक्कर आ रहे हैं त तो एक सदो हो गया है तब इसको शुलाया दवाई पे लाकर अचा फिर सुबा नाट देखती रिए मनका फीवर ठीक है ठीक है नी आज पूर दी निन्नी आई पर रात निन्नी आया थी मुझे देखती रही ते रही साड़े छे उसुबागे साड़े छे बजे मैंने चैक किय तो देखा फिर से एक सो चार फिवर कि मैंने पट्टी रखने से मना कर रहे थी कि बॉड़ी में जबरत्स्ती रखी यह सुबा जहां से हम इसकी डॉक्टरी से दवाई लेकर आती ना उनके पास गए हम पिर साथ बजे उनको कॉल करा था क्यारते कि आ जाओ पिर हम उनके प जब फेले वाले दे रहा Count्यर में और पाजिए मौह से खंटे कि स्कारफा करें होदु करें जो रहेते हुं और हो उतारा उसको पिलाकर फीज़ा करें Gustav गही तो यह था एक हो अश्यों हो फिर नहीं चाहँ Channel जब दॉक्टर के सुबह गए थे दॉक्टर के पास वनलब जब दबाई चीज करवाने के लिए गए थे तो उस दिन पूर दी था अगले दिन नहीं था अच्छा जिस दिन इसका फिवर ठीक हुआ अगले दिन फिर गोलो को हो गया वह सो सो से उपर एक सो पर तीन चार ऐसे ह पर यह सब्सक्राइब तो आजी में लेकर गए और यह रहता है कल इसको अच्छा यह जो फीवर चल रहा है और वायरल फीवर ही हो रहा है आप सब अपना ध्यान रखिएगा गोलु तो बतलब अभी तो थोड़ा सा ठीक है खेल रहा है खेल तो बहुत अच्छे बहुत तो अभी मेरे हजबर को आगया है, मैंने को बोला है कि आप लेलो फी दबाई ले आना तो जाएंगे शाम को अभी मुझे मुझे कहले कि तुम मत हो जाना, मिर्चे थोड़ा दूर रहना, तो मुझे भी खांसी जुखा मुझे भी हो गया है, बस मैं नहीं पढ़ना चाहती है अगर मैं पढ़े तो मैं कैसे करूंगी मुझे नहीं मालो, अज मैं आपको दिखाती हूं कि इसकी जो हम पहले आर्ना को पिला रहे थे ना, जब डॉक्टर नहीं मिल रहे थे, तो हम आर्ना को यह वाली पिला रहे थे, इससे तो फीवर उतर रहा था, फिर 6 घंटे का सार ह होता थे, पिर चड़ जाता था, जब दॉक्टर बिले, आह एक दॉक्टर, तो उन्हों ने फिर यह लिखी थी, यह वाली लिखी थी लोने, इससे कोई फीवर ने उतर रहा था, उतर रही नी रहा था, फिर दुबारा से फिर यही देनी पड़ी, इसने काम किया था, क्यों मैं हमेशा अपने पास रखती हूँ अच्छा आप से पूछ होगे मुझसे कि दीदी हमें भी बता दो तो देखें ये डॉक्टर तो प्लीज ये जो दवाये ना ऐसे मत लीजिएगा ठीक है अपमें डॉक्टर से ही सला कीजिए क्योंकि बुखार के लिए हम कोई रिक्स नही कर सकते हैं इसके लिए पर फीवर के लिए कोई रिक्स नहीं ले सकते हैं इसलिए अगर मुझसे पूछ होगे कि दी कौन सी दवाई है मुझी भी बताइए हमें भी बताइए इस तरह के तो मैं आपको बता तो दूगी बट ना आप मत ट्राइ कीजिए क्योंकि जब आप अ उसके अकॉर्डिंग ही दवाई दी जाती है तो बस यह है कि मैं वस यही बोड़ू कि आप पत लिए असी कर दवाई पत लीजेगा अब जाती हूं नहाने के लिए अब मैं वीडियो का अंड कर रहे हूं पता नहीं वीडियो कब जाएगी कब में अडिट कर पांगी कब मेरे घर पे जो चल रहा है सब बीमार बस वो सब ठीक हो जाए ठीक है मिलेंगे नाक्स वोड़े में नीद बहुत दी जारी मुझे